तो चलिए आज हम perimeter of rectangle निकालना सीखेंगे। तो perimeter of rectangle इसका फॉर्मूला हमें जानना बहुत ही जरूरी है। तो इसका फॉर्मूला है perimeter of rectangle का two into length plus breadth, length plus breadth और लेंथ और ब्रेथ अपने को हमेशा क्वेश्चंस में दी जाती है। तो अब ये स्क्वायर, अब ये rectangle ऐसा दिया है तो हम कैसे पहचाने कि लेंथ कौन सी है और ब्रेथ कौन सी है। तो जो बड़ी साइड होती है उसे हमेशा लेंथ कहते हैं। ये हो गया अपनी लेंथ, और जो छोटी साइड होती है तो उसे हमेशा ब्रेड्थ कहते हैं। और rectangle में हमेशा अपोजिट साइड इक्वल होते हैं और हर एंगल 90 डिग्री का होता है, तो rectangle पहचानना हमें आसान हो जाता है। तो इसी तरह से, इसी तरीके से बहुत ही सारे perimeter of rectangle हुआ, एरिया ऑफ rectangle हुआ, ये सब फॉर्मूले मैंने आपको एक पीडीएफ दी है, उसमें आप जाके वो लर्न करना है। तो अपन निकालेंगे perimeter of rectangle. तो करना बस ये है कि टू ले लेना है और लेंथ ले लेना है टेन और ब्रेथ लेना है फा-, फाइव। तो ये लेने के बाद टू, पहले कौन से भी, कौन से भी सम में पहले ये कर लेना है कि ब्रैकेट सॉल्व कर लेना है। तो टेन प्लस फाइव ये हो गया अपना फिफ्टीन, और ब्रैकेट के बाहर जो भी नंबर होगा उससे अपन मल्टीप्लाई, इधर साइन हमेशा मल्टीप्लाई का होता है, ये ध्यान में रखना है। और ये ब्रैकेट के बाहर भी निकाल लिया तो भी चलेगा। तो टू इंटू फिफ्टीन और fifteen into two thirty, thirty हो गया ये आपका आंसर। Perimeter of rectangle अपना थर्टी आया। तो ऐसे ही ट्रिक के लिए हमें सब्सक्राइब कीजिए और, और चैनल और सम्स के लिए हमारे और वीडियो देखिए।